गूगल शीट में काफ़ी सारे ऐसे फॉर्मूले हैं जिनके लिए हम arrayformula का यूज़ करते हैं, फिर भी उनको ड्रैग करना पड़ता है, जिनमें से एक SUMIFS formula भी है। SUMIFS फॉर्मूले को मैप फंक्शन के साथ arrayformula में कैसे कन्वर्ट करना है वो चीज़ आज हम देखेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को Like करें, Comment करें और चैनल Subscribe करें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें जिससे नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपके पास आ जाए। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको SUMIFS formula लगा के दिखाता हूं कि SUMIFS formula काम किस तरीके से करता है। सबसे पहले इज इक्वल टू, फिर लिखेंगे SUMIFS, एंटर किया, ब्रैकेट ओपन हो जाएगा। इसको एक्टिव कर लेते हैं। तो सबसे पहले मांग रहा है सम रेंज। सम रेंज वो है जैसे कि यहाँ पर आप प्राइस देख रहे हैं, ये हमारी सम रेंज हो जाएगी। इसको सेलेक्ट कर लेते हैं इस तरीके से। इसके बाद क्राइटेरिया रेंज वन मांग रहा है। क्राइटेरिया रेंज हमारी है ये, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ इस तरीके से, कोमा लगाया, फिर क्राइटेरिया वन मांग रहा है, मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया, फिर कोमा लगाया। इसके बाद क्राइटेरिया रेंज टू, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ इस तरीके से, और कोमा, मैं दूसरा क्राइटेरिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद फिर से कोमा लगाया, फिर क्राइटेरिया रेंज थ्री, मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, फिर कोमा लगाया और हमारा थर्ड क्राइटेरिया ये मैंने कर लिया। अब मैं ब्रैकेट बंद करता हूँ और एंटर करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर इसने हमें रिजल्ट निकाल के दे दिया। अब हम अपने SUMIFS formula को एरे में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो रेंजेस हैं, ये जो मैंने क्राइटेरिया लिया है, इनको मैं इस तरीके से सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये हो गया। इसके बाद ये वाला क्राइटेरिया भी ले लेते हैं और इसके बाद ये लास्ट वाला भी ले लेते हैं इस तरीके से। ये मैं सिलेक्ट कर लिया। अब इसके बाद मैं arrayformula लगाता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट एंटर और एंटर। ये देखिए ये arrayformula के साथ काम नहीं करता। इसी का सॉल्यूशन आज हम देख रहे हैं। मैप फंक्शन एडवांस फंक्शंस में से है जो कि बहुत डायनेमिकली काम करता है। हम मैप फंक्शन की मदद से किसी भी फॉर्मूले को एरे में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो मैप फंक्शन देखते हैं। मैप फंक्शन के लिए मैं सबसे पहले यहाँ पर लगाता हूँ इज इक्वल टू और लिखता हूँ मैप, एंटर किया, ब्रैकेट ओपन हो गया। अब यह मांग रहा है एरे वन। एरे वन में हमें क्या देना है, हमें यहाँ पर डेटा नहीं लेना है, हमें यहाँ पर क्राइटेरिया जो है हमारा वो सिलेक्ट करना है इस तरीके से। ये मैंने किया, फिर कोमा लगाया। अब एरे टू मांग रहा है, एरे टू में मैं दूसरा क्राइटेरिया ले लेता हूँ, फिर से कोमा लगाया। अब मेरे पास एक और क्राइटेरिया है तो मैं एक और बार इस रेंज को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इतना काम मेरा हो गया, फिर कोमा लगाया। अब ये मांग रहा है लैम्डा। लैम्डा फंक्शन बहुत एडवांस फंक्शन है जो कि मैप फंक्शन में यूज होता है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ लैम्डा, लैम्डा, एंटर किया। तो यहाँ पर सबसे पहले मांग रहा है नेम। नेम क्या है, अगर आप किसी भी लैंग्वेज को जानते हैं, जावास्क्रिप्ट या किसी और लैंग्वेज पे कभी काम किया हो या उसके बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज हो, तो आपको पता होगा कि हम सभी लैंग्वेजेस के अंदर वेरिएबल्स पास करते हैं। तो उसी तरीके से हम यहाँ पर भी वेरिएबल देते हैं। मैं यहाँ पर कैपिटल में लिखूं या स्मॉल में लिखूं कोई फर्क नहीं पड़ता, ये दोनों में काम करता है। तो मेरे को क्या देना है, मुझे यहाँ पर तीन वेरिएबल पास करने हैं। पहला नेम, जो कि हमारा नेम वाला क्राइटेरिया, मैं यहाँ पर ये लिख देता हूँ। इसके बाद कोड, इसके बाद प्रोडक्ट।
उसके बाद फिर कोमा लगाया। कोमा लगाने के बाद ये मांग रहा है Formula एक्सप्रेशन। यहाँ पर हम कोई भी लॉजिक यूज कर सकते हैं या फिर कोई Formula भी यूज कर सकते हैं। मैंने जो sumifs का Formula आपको समझाने के लिए बनाया था मैं उसी को यहाँ पर कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ। मैं बाहर आता हूँ पहले और अपने sumifs formula में जाकर मैं इसको इस तरीके से कॉपी कर लेता हूँ। सिर्फ Formula लेना है, एरे फंक्शन नहीं लेना है। और बाहर आकर मैं अपने मैप फंक्शन में आया और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। इतना काम हमारा हो गया। अब हमें क्या करना है, ये जो हमारे क्राइटेरिया है इनको चेंज करना है अपने वेरिएबल से। वो किस तरीके से, जैसे ये देखिए नेम का वेरिएबल है तो मैं इसे यहाँ से कॉपी करता हूँ और अपने इस जगह पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ ऐसे। फिर इसके बाद ये कोड का वेरिएबल है, मैं इसको कॉपी करता हूँ और इसको इस जगह पर पेस्ट कर देता हूँ। फिर इसके बाद लास्ट है हमारा प्रोडक्ट वाला, मैं इसको कॉपी करता हूँ और इस जगह पर इसको पेस्ट कर देता हूँ। ये मैंने कर दिया। अब मैं ब्रैकेट बंद करता हूँ। ये sumifs के लिए ब्रैकेट बंद हो गया, ये लैम्डा फंक्शन के लिए ब्रैकेट बंद हो गया, अब ये मैप फंक्शन के लिए ब्रैकेट बंद हो गया। अब मैं एंटर करके देखता हूँ, देखते हैं हमारा जो Formula है वो एरे में कन्वर्ट हुआ या नहीं। मैं करता हूँ एंटर। ये देखिए हमारे सारे क्राइटेरियाज के रिजल्ट जो है वो आ गए हैं। अब हम एक चीज और करते हैं, ये जो हमारा sumifs formula है इसको मैं पकड़ के यहाँ से नीचे ड्रैग करता हूँ और देखते हैं क्या हमारे सारे रिजल्ट जो है वो मैच कर रहे हैं। तो मैं इसको यहाँ से इस तरीके से पकड़ रहा हूँ और ड्रैग करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर भी रिजल्ट आ गए हैं और सारे रिजल्ट मैच कर रहे हैं। तो I hope आपको ये समझ आएगा और sumifs फॉर्मूले में जो दिक्कत आ रही थी वो अब आपको नहीं आएगी। अब आपको ड्रैग नहीं करना पड़ेगा। अब आप मैप फंक्शन के साथ आराम से sumifs formula यूज करके अपने प्रोजेक्ट को और भी ज्यादा डायनेमिक बना सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें जिससे नए वीडियो की नोटिफिकेशंस आती रहे। इसी तरह की मैं नई नई वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अब एक नई इंटरेस्टिंग ट्रिक के साथ।